हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। आप लोग देख सकते हैं हम लोग निम्मी एडमिशन डॉट इन पे हैं, हम लोग वेबसाइट पे हैं। यहाँ पे एक जो निम्मी की तरफ से बड़ी अपडेट आई है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहती हूँ। देखिए, हॉल टिकट से रिलेटेड तो मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में बता दिया है। जो काउंसलिंग चल रही है इस समय सेशन 2023-24 वालों का, उसके बारे में मैं आप लोगों को यहाँ पे जो अपडेट न्यू आई है उसके बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। देखिए, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ना, ongoing counselling first verification of documents at nearest NSTI। देख सकते हैं आप 26 तारीख से 28 तारीख तक की, जो कि आज एकदम ख़त्म हो चुकी है। आज 28 तारीख को आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन प्रोविजनल एडमिशन का काम हो चुका है। अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ, अपकमिंग ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड। देखिए, ऑनलाइन जो ट्रांसफ़र आप लोगों का फर्स्ट राउंड वालों का होना है वो जल्दी आने वाला। अब वो कब आने वाला है आप देख सकते हैं, 31/7/2023 से 1/8/2023 दिख रहा है आप लोगों को, मतलब 31 जुलाई से 1 अगस्त, मतलब दो दिन आप लोगों को मिलेगा ट्रांसफ़र राउंड के लिए। 31 तारीख और 1 तारीख आप ट्रांसफ़र राउंड के लिए अप्लाई कर सकेंगे। जल्दी ही आप लोगों को यहाँ पे लिंक भी मिल जाएगा वेबसाइट पे। उस लिंक के थ्रू कैसे ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई करना है आप लोगों को, वो मैं अपनी वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगी। और जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, ट्रांसफ़र राउंड में कौन पार्टिसिपेट कर पाएंगे और कौन से लोग नहीं कर पाएंगे वो पहले भी बता चुकी हूँ, फिर भी एक बार बता देती हूँ मैं आप लोगों को। देखिए, ट्रांसफ़र राउंड में वही लोग पार्टिसिपेट कर पाएंगे जिनको उनकी फर्स्ट चॉइस नहीं मिली है। अगर उनको second choice, third choice, fourth choice, fifth choice, कोई भी चॉइस मिली है तो वो अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और जिनको फर्स्ट चॉइस मिली है, चाहे जानबूझ के मिली है, आपने फर्स्ट चॉइस पर कोई कॉलेज डाला है या फिर गलती से आपसे वो कॉलेज डल गया, ठीक है, अगर आपको फर्स्ट चॉइस मिली है तो आप ट्रांसफ़र में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और दूसरी चीज़, पार्टिसिपेट वही लोग कर पाएंगे ट्रांसफ़र राउंड में जिन्होंने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा लिया है, जिनका प्रोविजनल एडमिशन हो गया है। ऐसा नहीं है कि किसी को फर्स्ट, मतलब मान लीजिए फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिल गया और उसने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी नहीं करवाया, प्रोविजनल एडमिशन नहीं लिया, तो वो भी ट्रांसफ़र राउंड में भाग ले पाएगा, वो नहीं ले पाएगा। ध्यान से सुनिएगा, वो नहीं ले पाएगा। सिर्फ ले कौन पाएगा, जिसने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अपना करवा लिया, प्रोविजनल एडमिशन ले लिया है, वही क्या करेगा, ट्रांसफ़र राउंड में भाग ले पाएगा। और देखिए, ट्रांसफ़र राउंड में भाग लेने का मतलब ये नहीं, मैंने पहले भी बताया था कि आप लोगों को कॉलेज मिल ही जाएगा। जैसे आप लोगों के नंबर रहेंगे उस हिसाब से मेरिट बनेगी, देखा जाएगा उस कॉलेज में सीट है कि नहीं, आपकी कैटेगरी क्या है, आपका ट्रेड क्या है, आप मेरिट में आ रहे हैं कि नहीं, तो उस हिसाब से आपका ट्रांसफ़र होगा। ऐसा नहीं कि जितने भी लोगों ने अप्लाई किया सबका ट्रांसफ़र ही हो जाएगा, ठीक है। इन सभी चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा। ट्रांसफ़र राउंड में कौन-कौन भाग ले सकते हैं, कौन नहीं ले सकते, ये मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, अब भी मैंने आप लोगों को रिमाइंड करवा दिया है।
अब देखिए आपका सेकंड काउंसलिंग कब स्टार्ट होगा, सेकंड काउंसलिंग का रिजल्ट कब आएगा, ट्रांसफ़र कब होगा सेकंड काउंसलिंग का, थर्ड काउंसलिंग कब होगा, स्पोर्ट कब होगा राउंड आप लोगों का, फिर इसके बाद में सेशन कब स्टार्ट होगा आप लोगों का, इसकी पूरी की पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ आप लोगों को। बस कंटिन्यू वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो अच्छी लगेगी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ना, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोस्पेक्टस फॉर CITS 2023, CITS 2023-24 admission timeline schedule. देखिए यहाँ पे दिया हुआ ना टाइमलाइन शेड्यूल। हम क्या करेंगे, हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में जो आप लोगों के सामने खुल के इंटरफेस आएगा वो मैं आप लोगों को चलिए दिखाती हूँ। देखिए आप लोग देख सकते हैं ना, यहाँ पे आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के सामने आ गया, ठीक है। अब यहाँ से देखिए आप लोग जिस हिसाब से आपका जो भी काम होना था आप लोगों का यहाँ देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे देखिए 8 तारीख को आपका दिया हुआ ना ऑनलाइन एग्जामिनेशन रिजल्ट पब्लिश कर दिया हुआ 17 तारीख, फिर मेरिट लिस्ट, ठीक है, डिस्प्ले ऑन निमी पोर्टल 18 तारीख को दिया हुआ है। देखिए फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग है आपका दिखाई दे रहा है ना, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग आपका 22 तारीख से आप देख सकते हैं 25 तारीख तक का। और फिर इसके बाद में देखिए फिजिकल डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, मतलब नियरेस्ट एन एस टी आई में आपका फर्स्ट राउंड का जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आप देख सकते हैं 26 तारीख से 28 तारीख तक का, ठीक है। फिर इसके बाद में पूरा का पूरा देखिए आप ये शेड्यूल है, ठीक। फिर देखिए यहाँ पे आप ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड आप देख सकते हैं, ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड भी यहाँ पे दिया हुआ है, ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड फर्स्ट आप देख सकते हैं जो बिल्कुल निमी पोर्टल पे दिया हो ना उसी का ये बिल्कुल बिल्कुल शेड्यूल है, उसी तरीके से आपका काम कौन सा कब कैसे होना है। देखिए ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड फर्स्ट 31 जुलाई से दिख रहा है ना आप लोगों को 1 अगस्त तक। फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग result of online transfer round and merit list देख सकते हैं 3 अगस्त को। और सेकेंड राउंड काउंसलिंग कब स्टार्ट है आपकी, 5 अगस्त से आपकी 8 अगस्त तक स्टार्ट होगी। देखिए फिर यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए दिया हुआ है 9 अगस्त से 12 अगस्त तक का। फिर यहाँ पे ऑनलाइन ट्रांसफ़र राउंड आप देख सकते हैं 14 अगस्त से 16 अगस्त तक का। ये देखिए पूरा का पूरा आप लोगों को इस तरीके से आप वहाँ से शेड्यूल पूरा दे ले भी सकते हैं। और जो नहीं डाउनलोड करेगा वो देखिए फिर मेरा तो एक ही मैं आप लोगों को बताती हूँ हमेशा कि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से क्या करिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे ये मैं भेज दूँगी। फिर देखिए यहाँ पे थर्ड राउंड ऑफ काउंसलिंग देख रहे हैं ना आप लोग, उन्नीस तारीख से बाईस तारीख तक लिखा हुआ। फिर थर्ड राउंड का जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है यहाँ पे आप देख सकते हैं वो तेईस अगस्त से आपका छब्बीस अगस्त तक। देखिए सब चीज़ बिल्कुल यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पोर्ट राउंड है, वॉक इन एडमिशन आप देख सकते हैं अट्ठाईस अगस्त से इकतीस अगस्त तक का। फिर इसमें देख सकते हैं आपका जो सेशन स्टार्ट होगा वो कब होगा, चार सितंबर को स्टार्ट हो जाएगा सेशन। देखिए पूरा का पूरा सेशन स्टार्ट से लेके सेशन आपका एंड कब होगा, पूरा का पूरा ये शेड्यूल पूरा का पूरा ये पोर्टल पे दिया हुआ है। आप यहाँ से पता लगा सकते हैं आपका फर्स्ट राउंड का जो है जैसे ख़त्म हो गया है ना, फर्स्ट राउंड का ट्रांसफ़र कब हो रहा, सेकंड राउंड कब स्टार्ट है, स्पोर्ट राउंड कब आएगा, थर्ड काउंसलिंग कब होगी, हर एक चीज़ देखिए इस शेड्यूल से आप पूरा का पूरा खुद से पता लगा सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि बार बार आप जो है पूछे कि हाँ कब सेकंड राउंड स्टार्ट हो रहा, थर्ड राउंड स्टार्ट हो रहा, कब ट्रांसफ़र होगा। देखिए पूरा का पूरा शेड्यूल आ चुका है। इससे रिलेटेड फिर भी कोई कन्फ्यूज़न रहेगा आप लोगों को तो आप लोग कमेंट करके पूछिएगा, मैं आप लोगों को ज़रूर रिप्लाई करूँगी। चलिए उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर से कह देती हूँ, जो लोग चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है। CITS की हर एक छोटी बड़ी अपडेट आप लोगों को मेरे चैनल के द्वारा टाइम से मिलती रहेगी। CITS एंट्रेंस एग्जाम से लेके फाइनल एग्जाम तक की हर एक अपडेट आप लोगों को यहाँ से मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी ही मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ में आप लोगों को नई वीडियो में। Thank you.